आज बात करने वाले हम PAN card को लेकर। क्या होता है, हमारा PAN card एक बार अप्लाई हो जाता है, पर बाद में फ्यूचर में क्या होता है, जैसे हमें अपना सरनेम चेंज करना हुआ या उसमें डेट ऑफ बर्थ में कोई करेक्शन करनी हुई या हमें अपने Sign में या Photo में कुछ अपडेट करना हुआ, तो पहले क्या होता था मैनुअली फॉर्म वगैरह भरने पड़ते थे, जिससे कि मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी। और अगर आप बाहर जाते थे तो वो 300, 400, कम से कम 500 रुपये आपको इन सब चीज़ों के चेंजेस के चार्ज करते थे। बट दोस्तों अब क्या हो गया, बहुत ईजी हो गया, ई के वाई सी के थ्रू हो गया, मतलब बिल्कुल पेपरलेस वर्क हो गया है PAN card का। चाहे आपको न्यू अप्लाई करना हो या आपको अपने PAN card में कुछ चेंजेस करने हो। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने PAN card में कोई भी कुछ भी चेंजेस आप कैसे कर सकते हैं, चाहे वो नेम हो, डेट ऑफ बर्थ हो, Sign हो या Photo हो। ये सब बहुत ही इजी है, सारा कुछ ऑनलाइन प्रोसेस होता है। बस आपका जो आधार कार्ड है वो ई के वाई सी के लिए जो है आपके आधार कार्ड पे आपका मोबाइल नंबर अपडेट होना बहुत जरूरी है। अगर आपके आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर अपडेट है तो आप ये प्रोसेस बहुत ही ईजी और बहुत ही आराम से कर लेंगे। इस वीडियो में भाई पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने PAN card में कोई करेक्शन करना चाहते हो वो कैसे कर सकते हैं। मात्र एक सौ छह रुपए इसकी फीस लगती है, जिसमें आपको फिजिकली PAN card भी और ई PAN card भी और आपकी जो ई के वाई सी होती है तीनों इस फीस में इंक्लूड है। तो भाई वीडियो में बने रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप चलिए आपको समझा देता हूँ। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा देना।
सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियोस मिलती रहें।
PAN card में चेंजेस का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये देखिए, सबसे पहले उस लिंक पे आपको इस साइट इस साइट पर आ जाना, online services N S D L dot com. देखिए चेंजेस और करेक्शन मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। आपका अपना पर्सनल PAN card है तो आप इंडिविजुअल पे क्लिक करेंगे और उसके बाद देखिए टाइटल में आप श्री हैं या श्रीमती हैं या कुमारी हैं, जो भी आप अपना टाइटल सेलेक्ट कर लीजिए। पर ध्यान है PAN card में कभी भी टाइटल नहीं आता, बस खाली नाम आता है, पर्सन नेम, फादर नेम और date of birth, sign, photo, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको अपना नेम, दोस्तों यहाँ पे आप वही नाम डालिएगा। अगर आप अपने नेम में सर नेम में चेंजेस करना चाहते हैं तो जो चेंज करना चाहते हैं वही सर नेम इसमें लिखिएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है आपको। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे आपको अपना देखिए ऊपर नाम डाल दिया है। अब यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और ये देखिए ईमेल आईडी डालने के बाद उस वाले कॉलम में जो है आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर नंबर यहाँ पे जो है हमें इस वाले कॉलम में मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद देखिए जो लेफ्ट साइड पे आ रहा है are you citizen of India, तो आप इंडिया के सिटीजन हैं तो आप यहाँ पे येस कर दीजिए, ठीक है। और उसके बाद जो सबसे नीचे वाला जो लास्ट कॉलम आ रहा है यहाँ पे आपको अपना एंटर करना है पैन नंबर। दोस्तों देखिए बार बार कहता हूँ, अगर वीडियो में कुछ भी समझ नहीं आ रहा, कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। बाकी बहुत ही ईजी है, बहुत ही मैंने बहुत ही स्टेप बाय स्टेप समझाया, वीडियो पूरा देखिएगा। तो ये देखिए यहाँ पे सिटीजन ऑफ इंडिया येस कर दिया है, यहाँ पे टिक लगाना है टर्म एंड कंडीशन। उसके बाद जो है हमें यहाँ पे देखिए कैप्चा कोड है, कैप्चा कोड को यहाँ पे एंटर करने के बाद अब ये देखिए हमें जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है। देखिए मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आपका नाम वही डलेगा, बार बार बता रहा हूँ अगर आप नाम में सरनेम चेंज करना चाहते हैं। अब ये देखिए आपको एक टोकन नंबर मिल जाता है टेम्परेरी, उसके बाद कंटिन्यू फॉर एप्लीकेशन। ये देखिए हम फॉर्म सबमिट कर रहे हैं E K Y C and E sign, fully digitally कर रहे हैं। आप चाहे तो फिजिकली भी कर सकते हैं, जैसे कि फिजिकली आपको अपने डॉक्यूमेंट्स फोटो कॉपी करके आप PAN card ऑफिस में सेंड करते हैं, या आपको उनकी Photo स्कैन करके अपलोड कर सकते हैं। लेकिन मैं पहले वाले ऑप्शन पर कर रहा हूँ जो सबसे फास्ट है, मतलब fully E K Y C fully digitally है। आपको ई PAN card तीन से चार दिन के अंदर पीडीएफ फाइल में आपकी ईमेल आईडी पे आ जाता है। ये सब कुछ नहीं भरना है। ये देखिए फुल नेम ऑफ एप्लीकेंट, यहाँ पे दोबारा आपको वही नेम डालना है अगर आप नेम में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं। उसके बाद देखिए Photo मिसमैच है या सिग्नेचर मिसमैच है, आप इसमें दोनों चीज़ों में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। फादर नेम, ये देखिए यहाँ पे अगर आप एक मैरिड वुमेन भी है तो भी आपके फादर का ही नेम आएगा यहाँ पे, ये ध्यान रखिएगा। हस्बैंड नेम PAN card पर नहीं आता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे फादर नेम आपको एंटर करना है, जो भी आपकी टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट पे फादर नेम है वही फादर नेम आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और सर नेम सेलेक्ट करना है। अगर फादर नहीं है तो उस केस में आप अपने मदर नेम का उस पर नाम प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पे दोनों ऑप्शन आते हैं, चलिए अभी मैं दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे जो है हमने जो फादर नेम डाल दिया। सबसे ऊपर जो था वहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट डालने थे, आपका जो ऊपर आधार कार्ड था फोर डिजिट डालने थे। और उसके बाद हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना। ये देखिए यहाँ पे आ रहा है प्रिंट, देखिए फादर नेम, मैंने यहाँ पे PAN card को प्रिंट के लिए फादर नेम किया। अभी हमारा सेकंड भी प्रोसेस पूरा हो गया। अब रेसिडेंट पूछ रहा है, ये ऑटोमेटिक ई आधार से आपकी Photo, आपका एड्रेस ऑटोमेटिक ले लेगा। आपको यहाँ पे अपनी एक बार कंट्री सेलेक्ट करने लेनी है, आपका जो पिन कोड है, मोबाइल नंबर वहाँ पे शो कर रहा है, ईमेल आईडी देखिए ईमेल आईडी डली। अब ये देखिए proof of identity, proof of address और डेट ऑफ बर्थ, तीन चीज़ों में, तीनों चीज़ों में आपका PAN card ही चल जाता है। और अभी आप जो चेंजेस कर रहे हैं आपके पास PAN card का क्या है, तो यहाँ पे मेरे पास PAN card की कॉपी है। अगर आपके पास PAN card की कॉपी भी नहीं है तो पैन अलॉटमेंट लेटर आप कर सकते हैं। अगर कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो कोई भी डॉक्यूमेंट्स नो सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे डिक्लेरेशन में आपको यहाँ सबसे ऊपर वाले कॉलम में आपको अपना नाम एंटर करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अपना नाम एंटर कर दीजिए। उसके बाद हिमसेल्फ हर सेल्फ करना है और उसके बाद वन, सिर्फ एक आधार कार्ड ही दे रहे हैं हम लोग। देखिए प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में भी, एड्रेस में भी और डेट ऑफ बर्थ में भी, तीनों में भी यही चल जाता है। पर पहले ही बताया था आधार कार्ड पे आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। देखिए डेट आ गई हमारी आज की। उसके बाद अब हमारा थर्ड स्टेप है, अब हम इसे कर देते हैं सबमिट। अब हम आगे इसे नेक्स्ट करते हैं सबमिट के लिए। एक बार दोबारा से अपनी सारी डिटेल्स देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब यहाँ पे हम लोग आ गए देखिए सबमिट पे। अब ये देखिए सबमिट पे जाने के बाद अब आपको फर्स्ट एट डिजिट, आपको इसमें अपना पूरा पूरा आधार नहीं डालेंगे क्योंकि चार डिजिट आप पहले ही डाल चुके थे, तो सिर्फ आपको आगे की मतलब वही आठ डिजिट इसमें आधार कार्ड की एंटर करनी है। उसके बाद यहीं पे आपकी जो भी सारी डिटेल्स है वो एक बार दोबारा शो करेंगी। फादर नेम, आपका नेम, एड्रेस यहाँ नहीं शो करेगा, उसे छोड़ दीजिए। अब ये देखिए ई के वाई सी के लिए यहाँ पे चार्जेस शो कर रहा है। देखिए पाँच पॉइंट नब्बे मतलब छः रुपये आपके ई के वाई सी के चार्जेस हैं और जो आपका आधार कार्ड के थ्रू आपका ई के वाई सी होगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे अभी ई के वाई सी के लिए ऑटोमेटिक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता है। फिर दोबारा वही आपका नाम और हिमसेल्फ हर सेल्फ शो करेगा। और ये देखिए यहाँ पे फिजिकली अगर एप्लीकेशन है तो वो आप सेलेक्ट पहले ही कर लेंगे। अगर ई ई के वाई सी अगर आप फुली ई के वाई सी कर रहे हैं तो आपको जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद देखिए हमने कर दिया प्रोसेस पे क्लिक। अब ये आ गया हमारे पेमेंट ऑप्शन पे। पेमेंट का देखिए दोस्तों पेमेंट ऑप्शन यहाँ पे आप देखिए ऑनलाइन बिल डेस्क के credit card, debit card, Paytm, आपको जो भी सूटेबल लगता है आप पेमेंट कर सकते हैं। देखिए एक सौ छः पॉइंट नब्बे रुपये यहाँ पे कटना है, मैंने आपको पहले ही बताया था। देखिए ये पूरी टोटल फीस होती है, e sign charge, physically PAN card और ई PAN card जो आपके पीडीएफ फाइल आपके ईमेल पे तीन से चार दिन में फॉरवर्ड कर दी जाती है। तो आप यहाँ पे पूरा फीस स्ट्रक्चर देख लीजिएगा। एक सौ छः रुपये जो आपके यहाँ पे कट रहे हैं, यहाँ पे सारे वो चीज़ दिखाएगा कि आपकी फीस किस किस चीज़ के लिए कट रही है। तो यहाँ पे देखिए आपको I agree button पे क्लिक करने के बाद प्रोसेस टू पेमेंट पे जाना है। प्रोसेस टू पेमेंट पे जाने के बाद आप यहाँ पे अपने देखिए यहाँ पे एक सौ छः रुपये और आपका जो एक ट्रांजेक्शन आईडी नंबर यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। उसके बाद अब ये प्रोसेस पे जाके आपको पता है पेमेंट आपको कैसे करनी है। देखिए आप debit card, credit card, net banking या वॉलेट कैश कार्ड कैसे भी जो है आप यहाँ पे जो है अपनी पेमेंट अपने PAN card की कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे पेमेंट कर देता हूँ। ये देखिए मेरा पेमेंट जो है सक्सेस हो गया है। टाइम और एक सौ छः रुपये यहाँ पे दिखा रहा है, टाइम और पेमेंट यहाँ पे शो कर रहा है, पेमेंट सक्सेस लिखा आ गया है। उसके बाद देखिए हमें नीचे आ जाना है। अब नीचे आ जाने के बाद जब हमारा पेमेंट सक्सेस हो जाएगा तो आप एक बार यहाँ पे अपनी डिटेल चेक कर लीजिएगा। अब ये देखिए हम यहाँ पे नीचे आ जाते हैं और इसको जो है अब आगे प्रोसेस के लिए हम लोग कर देते हैं कंटिन्यू। तो ये देखिए इसको यहाँ पे हमने कंटिन्यू कर दिया है। कंटिन्यू करने के बाद जो है अभी जो हमारा था ई के वाई सी वेरीफाई हुआ है और उसके बाद अब हमारा आधार कार्ड पे दोस्तों दो बार ओ टी पी आता है, दो बार वेरिफिकेशन होती है। अब ये देखिए आधार से जो है पूरा ई Sign अप करने के लिए कह रहा है, जिससे हमारे एड्रेस, Photo वगैरह जो है। अब ये देखिए चलिए मैं इसे <clears throat> ऑथेंटिकेट कर देता हूँ यहाँ पे। और अब इसके बाद देखिए यहाँ पे ओके करने के बाद जो है अब ये आधार कार्ड से हमारा ओटीपी आएगा। दो बार ओटीपी वेरिफिकेशन होता है आपके PAN card के लिए। अगर आप कुछ भी चेंजेस करते हैं या आप न्यू भी अप्लाई करेंगे तो टू टाइम ओटीपी आता है आपके आधार कार्ड पे। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। अभी हमारा जो रिक्वेस्ट है सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद हमें कंटिन्यू करना है। अब हमारा आता है कंटिन्यू विद ई के वाई सी। दोस्तों यही वो ई के वाई सी है जो मैं आपको बता रहा था पहले, फुली डिजिटली। अब यहाँ पे एक बार अपना टोकन नंबर चेक कर लीजिए, अपना नाम चेक कर लीजिए, आधार नंबर। और अब ये देखिए आपके मोबाइल नंबर पे आया होगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी, वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आपके आधार कार्ड पे रजिस्टर्ड है। अब यहाँ पे जो है देखिए हमें इसमें जो ओटीपी आया, चलिए मेरे पर ओटीपी रिसीव हो गया, मैंने एंटर कर दिया। अब देखिए कंटिन्यू विद ई Sign, अभी ई के वाई सी था, अब ई Sign. अब ई Sign के लिए यहाँ पे दोबारा से एक बार ओटीपी आएगा। अब यहाँ पे फिर आपको जो है ऊपर चेक करना है, I agree करना है। उसके बाद आपको अपना आधार नंबर, जो भी आपका देखिए 8 डिजिट का आधार नंबर है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। 8 डिजिट का आधार नंबर डालने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है सेंड ओटीपी। तो ये देखिए ओटीपी जो है मेरी ईमेल आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सेंड हो चुका है। जैसे ही ओटीपी आएगा इसमें डाल के आपको वेरीफाई ओटीपी कर देना है। तो चलिए देखिए ओटीपी आ गया। ओटीपी डालने के बाद हम इसको जो है वेरीफाई कर देते हैं। वेरीफाई ओटीपी हो गया है दोस्तों। अब हमें कुछ नहीं करना है। ये देखिए आप एक बार यहाँ पे जो है देख लीजिए, हमारा जो एप्लीकेशन नंबर है वो अप्रूव हो चुका है। अब हमारा जो फिजिकली PAN card है वो 15 से 20 दिन में आ जाता है, बट जो आपका ई PAN card है वो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे 3 से 4 दिन में ही आपको भेज दिया जाएगा और आप उसका प्रिंट कर सकते हैं। ये देखिए पीडीएफ में फाइल आ गई है। ध्यान रहे पीडीएफ में पासवर्ड जो है वो आपकी डेट ऑफ बर्थ ही होता है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ का पासवर्ड एंटर करके इसे ओके करता हूँ। और ये जो पेज आएगा आप इसको चाहे तो प्रिंट भी कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। तो ये देखिए मेरे सामने जो है मेरा सारा जो मैंने फॉर्म फिलअप किया हुआ है, देखिए Photo वोटो जो भी है ऑटोमेटिक एड्रेस Photo सब आधार कार्ड से जो है फीच हो गया सारा डाटा और हमारा ये जो फॉर्म है निकल के आ गया। तो दोस्तों आप इसको चाहे तो प्रिंट आउट डाउनलोड पीडीएफ का देखिए वहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, आप इसको डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर लैपटॉप या मोबाइल में आप इस फाइल को आगे फ्यूचर के लिए सेव करके भी रख सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। न्यू अप्लाई के लिए भी कुछ नहीं करना, सेम ऐसी है, और चेंजेस के लिए भी जो भी आप चेंज करना चाहते हैं आप उसमें चेंज कर दीजिए, बट वो सारी डिटेल्स आपके आधार कार्ड में सेम वैसी ही होनी चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो यार लाइक कर देना, शेयर कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और भाई बेल आइकन दबा देना, और वीडियोस इसी तरीके की आपको अब मिलती रहेंगी।